देखिए, हमारे शरीर को एनर्जी देने का काम करता है भोजन। जो खाना आप खाते हैं, अगर वो सही तरीके से पचता है तो आपका शरीर स्वस्थ रहता है, आप एनर्जेटिक फील करते हैं। तो आज मैं आपको दो ऐसे तरीके बता रही हूं जिसे उपयोग में लाने से खाना खाते खाते ही पच जाएगा। खाने को पचाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि खाना आप कैसे खाते हैं। जब आप जमीन पर बैठकर खाना खाते हैं, इस पृथ्वी की जो हीलिंग एनर्जी है वो आपके फेवर में काम करती है। आपका मूलाधार चक्र जागृत हो जाता है, आप ज्यादा स्थिर महसूस करते हैं। खाना खाते खाते अगर सब्जी में नमक कम लगा तो दो चीजें होंगी, या तो आप उठकर जाएंगे ही नहीं, तब भी आप ही का फायदा है, क्योंकि ज्यादा नमक हमारे शरीर के लिए नुकसानदेह है। और अगर आप उठकर गए तो वो जो व्यायाम होगा उससे आपका खाना खाते खाते ही पच जाएगा। और दूसरी चीज, खाते समय चम्मच की जगह हाथों का प्रयोग करना। आपने देखा है जब हम निवाला खाते हैं तो इस तरह से खाते हैं, राइट? तो ये जो है इसे हम कहते हैं समान मुद्रा, जो आपके शरीर के पंच तत्वों को सम कर दे। शरीर पांच तत्वों से बना है ना, अग्नि, वायु, आकाश, पृथ्वी और जल। ये पांचों जब मिल जाते हैं तो वो सम स्थिति में आ जाते हैं, रोग दूर होने लगते हैं। इसके साथ ये मुद्रा आपके शरीर के त्रिदोषों को भी समाप्त करती है, वात, पित्त और कफ में संतुलन लेकर आती है। शरीर के जो पंच प्राण हैं, प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान, उन्हें संतुलन में लेकर आती है। यही तो तीन कारण है शरीर में सभी बीमारियों के। एक हफ्ता ये दो प्रयोग करके देखें, आप अपने पाचन में, पेट में, पूरे शरीर में, एनर्जी लेवल में इतने बदलाव महसूस करेंगे कि आप इसे हमेशा के लिए अपना लेंगे। करके देखें और मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपना ख्याल रखें। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।